अब आई दिन हमले हो रहे हैं, अब आधनी ये चंसेखर राजाज पर हमला होया है, अब हम तो पूछना चाहते हैं इस सरकार से, क्यों न आप तक, क्यों न वे अपराधी पकड़े गए, और अपराधी पकड़े जाएं, और उनके घर पर बुल्डोजर क्यों नहीं चला, च आधने चोधरी जैन सिंग जी उठाएंगे, और इस बात का बटा पेक्स हो, सरकार को करना पड़ेगा, नमस्कार मैं हूँ कुल्डीप सिंग और आप देख रहे हैं, हैरलाइंस उत्तर प्रदेश, आजाद समाझ पारटी के चीप और भीमारमी के चीप, चदर से गुजरते हुएगे, एक आध इंच इधर उधर होती, तो साइब बड़ी घटना हो सकती थी, उन्हीं को लेकर बातचीत करेंगे, सामली से विदाएक पर संचोधरी जैमार साथ इंसे बातचीत करेंगे, सरकल हमला हुआ, एक जन परती निदी पर ऐसा जान लेवा हमला, कै कैसे देखते हैं, यह बड़े दुख की बात है, और इस देश का दुरुभाग्य है, कि ऐसी सरकार काभीज है, जिसका सोतेला वैवार है, और जिसकी कथनी और करनी में फरक है, जो कहती है, खूब परचार परसार करती है, कानून विवस्ता, और आई दिन, उत्तर प्रदे में आई दिन, ऐसी घटनाएं हो रही हैं, और इससे बड़ा कोई घटना हो नहीं सकती, कि एक जनपरतनी दिवे हमला हो रहा है, तो आम जनता कैसे सुरक्षित हो पाईगी, मैं चार-पांच महिने से देख रहा हूँ, उमेश-पाल की हत्या हुई, और दो प्लीस वालू की भी हत्या हुई, इससे बड़ी घटना और उस्तरप्रदेश में क्या होगी, उसके बाद ऐसे एक मुझरिम को, जो सुप्रीम कोट की कस्टेडी में, उसको पेसी पर ला जा रहा है, उसे दिन दाड़े गोलियों से भून जया जाता है, और जबकि आपका साप कहना है, जिस तरीके से दावे के जा रहे हैं, कानून वैवर्ष्ता के, चाहे वो अतीग का हो, कि वो भी कुश्टेडी, पुलिस कस्टेडी में ते, चाहे संजीर जीवा का हो, वो भी पुलिस कस्टेडी में ते, ऐसी हत्याओं को आप देख रहे हैं, तो कही कही सरकार के दावे, खोकले साबित हो रहे हैं, और जबकि पुलिस मूख दर्सक बनी रही है, तो यह सब क्या हो रहा है, नयाय पालिका का गलाग भूटा जा रहा है, अभी जो क्रिमिनल है, ठीक है, वो क्रिमिनल है, उससे सजा दो, कोर्ट सजा देगा, लेकिन यह मतलब पुलिस की कस्टिडी में, उससे कोई और उमार के भाग रहा है, फिर पुलिस क्या करेगी, फिर कोट क्या करेगा, अब आई दिन हमले हो रहे है, अब हम तो पूछना चाहते हैं इस सरकार से, क्यों ना आप तक, क्यों ना वे अपरादी पकड़े गए, और अपरादी पकड़े जाएं और उनके घर पर बुल्डोजर क्यों नहीं चलना चाहिए, उनके घर पर बुल्डोजर चलना चाहिए, उनके घर पर बुल्डोजर चलना चाहिए, उनको पकड़े जाने चाहिए, तो अब इस देखा जाएगा, अब देखेंगे, यह सरकार क्या फैसला ल अंदर है और वो समझता है कि सरकार नाम की कोई चीज नहीं है गटबंदर के साथ ही है के लिए श्यादव जी बार बार पिछले सालों से एक सवाल उठा रहे हैं कि एक सरकार जो यह कैसी सरकार है जो कानुन प्रवस्ता की बात करती है आज तक एक अपना पर्मेनेंट डीजीप नहीं दे पाई तो कहीं न कहीं असर डालेगा कि अगर पर्मेनेंट डीजीपी हो तो खन उनवर्स्ता में पर पड़ेगा कुछ तंगरुस्ती आएगी जो डीला ढाली चल रही है ऐसे चल दे कोई भी गोली मार के भाग रहा है जो बात यह बिल्कुल कार्या से ली है तुन्हें रखो आइस्ता ही क्यों कर रहे हो इस्ता ही करो तो फरक है अधन्य अखली से आजब जीने सही का है गलत्तु कहले अपके गटबंदन के साती भी है खतोली में देखा उनका सर भी दिखा राष्ट्य लोगदल ने माना भी के चंदर सेक राजाद क की वज़े से इतनी भारी वरकम जीत हुई तो यह आपका जो राष्ट्य लोगदल का परिवार है उनसे मिलने जाएगा कोई मांग रखेगा बिल्कुल ठीक कह रहे हुगा दो यह तो हमारा फार्ज है हम तो राष्ट्य लोगदल हमेशा इस देश में प्रदेश में और हमा इता जा रहे हैं और यदि सरकार कुछ नहीं करेगी तो बड़ा कदम अधने चोदरी जैन सिंग जी उठाएंगे और इस बात का बटापेक्स हो, सरकार को करना पड़ेगा, परसासन को करना पड़ेगा, कि बाधने चंसेगरा आज़त्पा हमला क्यों हुआ है, और जो हमला जिसने किया है, उसकी गरपतारी बहुत जल्दी इस सरकार को करनी और ये बहुत बड़ी घटना है, और हम इसकी बहुत निंदा करते हैं, और ये बहुत दुर्भाग्य की बात है, कि आधने चंसेगरा आज़त्पा हमला हुआ है, जी थे सामली से जिनका साब तोर पे करना हैं, जो बुल्डोजर का हवाला दिया जाता है, अपरोद्यों प तक 24 गंटे होने वाल है, अब तक पकड़े क्यों नहीं गहे, ये भी बड़ा सवाल है, तो आप भी जुड़े रियार्लाइन संतर प्रदेश के साथ, मैं कुंदीप सिंग सामली